हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। चलिए आज की कक्षा शुरू करते हैं। तो अधिक से अधिक लोग जुड़ जाइए। पहले प्रीलिम्स वाले आप लोग भी आए हैं कि नहीं आए हैं? पहले एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे, उसके बाद आज का मेंस आंसर राइटिंग का मॉडल आंसर देखेंगे। सबसे पहले कॉपी निकाल लीजिए आप सभी। चलिए ऊपर में लिखिए 14 सितंबर हिंदी राजभाषा दिवस। हाँ, सभी को लिखना है, प्रीलिम्स और मेंस दोनों को। चलिए लिखिए, 14 सितंबर को 71 साल पहले देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी को देश की आधिकारिक भाषा के तौर पर मान्यता मिली थी। कब मिली थी? 71 साल पहले 14 सितंबर को। अगला पॉइंट दीजिए, यह तीसरी सबसे बड़ी बोली जाने वाली भाषा है हिंदी। पुनः रिपीट कर रहा हूँ, तीसरी सबसे बड़ी बोली जाने वाली भाषा है हिंदी। वहीं पर लिख लीजिए, सर्वाधिक अंग्रेजी, दूसरा चीनी और तीसरे में है हिंदी। यहाँ तक लिख लीजिए। अगला लिखिए पॉइंट देकर, संविधान में उल्लेख, पॉइंट दे दीजिए। चलिए लिखिए, संविधान सभा के द्वारा हिंदी को राजभाषा का दर्जा 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को दिया गया था। पॉइंट दिए हैं संविधान में उल्लेख। उसके आगे लिखिए, संविधान सभा के द्वारा हिंदी को राजभाषा का दर्जा 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को मिला था। अगला लिखिए, संविधान में उल्लेख कहाँ पर है? तो भाग 17 में। पुनः रिपीट कर रहा हूँ, संविधान में उल्लेख कहाँ है? तो भाग 17 में। अनुच्छेद कौन सा है? अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस फर्स्ट, तीन सौ तिरालीस एक।
अगला पॉइंट दीजिए, 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। लिखिए, 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। चलिए एक बार मिलान कर लीजिए। 14 सितंबर को 71 साल पहले देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी को देश की आधिकारिक भाषा के तौर पर मान्यता मिली थी। यह तीसरी सबसे बड़ी बोले जाने वाली भाषा है हिंदी। पहला में देखेंगे तो अंग्रेजी, दूसरा में चीनी। अगला आप टॉपिक दिए होंगे संविधान में उल्लेख, तो उसके आगे देख लीजिए, संविधान सभा के द्वारा हिंदी को राजभाषा का दर्जा 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को प्राप्त हुआ था। अगला पॉइंट, संविधान में उल्लेख कहाँ पर है? तो भाग 17 अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस फर्स्ट। अगला पॉइंट दिए हैं, देख लीजिए, 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। तो ये रहा 14 सितंबर हिंदी राजभाषा दिवस के बारे में। यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। आज 14 सितंबर है इसलिए इस टॉपिक पे बात किए हैं। तो चलिए आज हम पुनः मेंस आंसर राइटिंग का 12वें दिन का मॉडल आंसर देखने जा रहे हैं। तो आप साथ ही साथ जो आज मेंस आंसर राइटिंग में लिखे हैं उसको निकाल लीजिए और चेक कीजिए कि आपने कहाँ गलती की है। आपके आंसर राइटिंग का फीडबैक मेगा टेस्ट का दिया जाएगा सभी छात्रों का, जितने ही बैच वाले हैं, जो भी मेंस ग्रुप में हैं, जितने ही लोग भी लिखे हैं, चलिए पहले चेक कर लीजिए। और जो छात्र नहीं लिख रहे हैं, मैं तो बोलूँगा आपको भी सीखना चाहिए और लिखना भी चाहिए। सभी लिखा कीजिए, आप जितना जानते हैं उसके बारे में उतना ही लिखिए, अपने मन से बिल्कुल भी कुछ मत लिखिए। इंग्लिश मीडियम वाले हिंदी में मॉडल आंसर जारी किया जा रहा है, आप लोग ट्रांसलेट कर लेंगे, कहीं कोई दिक्कत आओ है तो हमारे जितेंद्र सर को आप एसएमएस करके पूछ सकते हैं, वे मॉडल आंसर को प्रोवाइड करेंगे कि सही लिखे हैं आप कि क्या सुधार कर सकते हैं इंग्लिश मीडियम वाले। तो चलिए आज का पहला प्रश्न था, निकाल लीजिए सभी अब जो जो लिखे हैं। कवर्धा के फणीनाग वंश के प्रमुख शासकों के नाम लिखिए। केवल क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा गया है आपसे कि शासकों के नाम लिखिए, तो आपको केवल शासक का नाम लिखना था।
उत्तर, कवर्धा के फड़ी नाग वंश के प्रमुख शासक निम्न हैं। अहिराज, गोपाल देव, रामचंद्र देव, मोनिंग देव, ये प्रमुख शासक हुए। इस वंश के संस्थापक अहिराज हैं। इनका शासनकाल लगभग ग्यारहवीं से चौदहवीं शताब्दी तक कवर्धा क्षेत्र में था। ये तीस शब्द के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो आप इस तरह से लिख सकते हैं कि कवर्धा के फड़ी नाग वंश के प्रमुख शासक निम्न हैं: अहिराज, गोपाल देव, रामचंद्र देव, मोनिंग देव। इस वंश के संस्थापक अहिराज हैं। इनका शासनकाल लगभग ग्यारहवीं से चौदहवीं शताब्दी तक कवर्धा क्षेत्र में था। दूसरा प्रश्न था, छिंदक नागवंश के संस्थापक, राजधानी और प्रमुख शासकों के नाम लिखिए। प्रश्न था, छिंदक नागवंश के संस्थापक, राजधानी और प्रमुख शासकों के नाम लिखिए। तो उत्तर देख लीजिए। छिंदक नागवंश के संस्थापक नी प्रतिभूषण थे। इस वंश की शासकों की राजधानी बारसूर क्षेत्र दंतेवाड़ा अर्थात चक्रकोट था। इस वंश के प्रमुख शासक निम्न हैं: धारावर्ष, मधुरांतक, सोमेश्वर देव, कन्हर देव, जयसिंह देव, राजभूषण, जगदेव भूषण, हरीश चंद्र देव। ये आपका सेकंड प्रश्न था, छिंदक नागवंश के संस्थापक, राजधानी और प्रमुख शासकों के नाम लिखिए। तो केवल आपको नाम लिखना था, संस्थापक के बारे में बताना था और राजधानी के बारे में बताना था। तो एक बार और देख लीजिए। छिंदक नागवंश के संस्थापक निप्रतिभूषण थे। इस वंश की शासकों की राजधानी बारसूर क्षेत्र दंतेवाड़ा अर्थात चक्रकोट था। इस वंश के प्रमुख शासक निम्न हैं: धारावर्ष, मधुरांतक, सोमेश्वर देव, कन्हर देव, जयसिंह देव, राजभूषण, जगदेव भूषण, हरिश्चंद्र देव आदि। तो ये रहे आपके दूसरा प्रश्न। चलिए तीसरा प्रश्न देखते हैं। आज का तीसरा प्रश्न था, फड़ी नागवंशी शासक रामचंद्र देव के बारे में बताइए। तो आपको केवल रामचंद्र देव के बारे में बताना था, तो देख लीजिए। चलिए, जो भी जितने भी दिनों का मॉडल आंसर जारी कर रहे हैं, इसके अलावा भी अगर आपको लगता है कि कुछ शब्द ऐड करना है तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन जो प्रश्न में पूछा गया है उसकी फैक्ट बातें छूटनी नहीं चाहिए। तो आप सभी तो पूरी प्रक्रिया समझ गए होंगे कि मेंस आंसर राइटिंग किस तरह से हो रही है।
नौ से दस के बीच सुबह आपको क्वेश्चन मिल जा रहा है। आप प्रतिदिन जो लगातार कंटिन्यू लिख रहे हैं वो छात्र छः से सात आप पीडीएफ बनाकर ग्रुप में सेंड कर देते हैं, जिसका मॉडल आंसर आप नौ से दस के बजे के बीच मिल जाता है। तो चेक कर लिया कीजिए और नोट्स बनाते जाइए। देखिए बारहवां दिन का आज हम मेंस आंसर राइटिंग कर रहे हैं, तो आपके पास लगभग बारह पंचे साठ, लगभग पैंसठ सत्तर प्रश्न हो चुके होंगे। तो इसी तरह से आप नोट्स बनाते जाइए, आप देखेंगे कि अंत में आपके पास एक अच्छा मेंस आंसर राइटिंग प्रश्न उत्तर का नोट्स तैयार हो जाएगा। तो देख लीजिए रामचंद्र देव के बारे में। रामचंद्र देव ने कवर्धा में मड़वा महल एवं छरकी महल का निर्माण करवाया था। यह मूलतः शिव मंदिर था जो विवाह का प्रतीक है। ये आपका रामचंद्र देव के बारे में बताना था कि रामचंद्र देव ने कवर्धा में मड़वा महल एवं छेरकी महल का निर्माण करवाया था। यह मूलतः शिव मंदिर था जो विवाह का प्रतीक है। इसके अलावा भी आप लिख सकते थे कि रामचंद्र देव के बारे में पूछा गया था, तो रामचंद्र देव फड़ी नागवंशी का एक प्रतापी शासक था। इस तरह से आप ऐड कर सकते हैं शब्दावली को बढ़ाने के लिए। अगला प्रश्न, चौथा प्रश्न था, महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाले छिंदक नागवंशी शासक के बारे में बताइए। प्रश्न चौथा था कि महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाले छिंदक नागवंशी शासक के बारे में बताइए। तो देख लीजिए उत्तर, छिंदक नागवंशी शासक सोमेश्वर देव ने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी। इसे छिंदक नागवंशियों में सबसे अधिक प्रभावशाली शासक माना गया है। इन्होंने अपने समकालीन अनेक प्रमुख शक्तियों को पराजित किया। हालांकि इन्हें कलचुरी शासक जाजल देव प्रथम ने पराजित किया था। पढ़े होंगे प्रीलिम्स में कि जाजल देव प्रथम ने पराजित किया था। वह उनके पूरे परिवार को बंदी बनाकर रतनपुर ले गए, किंतु सोमेश्वर देव की माता गुंड महादेवी के आग्रह पर छोड़ दिया गया। राजनैतिक उपलब्धियों के अलावा सोमेश्वर देव को शासनकाल सांस्कृतिक विकास के लिए भी जाना जाता है। इनके समय बारसूर तथा निकट क्षेत्रों में प्रमुख मंदिरों का निर्माण हुआ तथा सिक्के चलाए। साथ ही छिंदक साम्राज्य का विस्तार किया गया। तो ये रहा आपका प्रश्न क्रमांक चौथा था कि महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाले छिंदक नागवंशी शासक के बारे में बताइए। तो चलिए मॉडल आंसर से देख लीजिए, एक बार और बोल देता हूँ।
छिंदक नागवंशी शासक सोमेश्वर देव ने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी। इसे छिंदक नागवंशियों में सबसे अधिक प्रभावशाली शासक माना गया है। इन्होंने अपने समकालीन अनेक प्रमुख शक्तियों को पराजित किया। हालांकि इन्हें कलचुरी शासक जाजल्यदेव प्रथम ने पराजित किया था। वह उनके पूरे परिवार को बंदी बनाकर रतनपुर ले गए, किंतु सोमेश्वर देव की माता गुंडा महादेवी के आग्रह पर छोड़ दिया गया। राजनैतिक उपलब्धियों के अलावा सोमेश्वर देव का शासनकाल सांस्कृतिक विकास के लिए भी जाना जाता है। इनके समय बारसूर तथा निकट क्षेत्रों में प्रमुख मंदिरों का निर्माण हुआ तथा सिक्के चलाए, साथ ही छिंदक साम्राज्य का विस्तार किया गया। ये आपका प्रश्न चौथा था। अगला देख लीजिए, प्रश्न पांचवा था, आपसे पूछा गया था पैठुल विवाह क्या है। तो देखिए, आपको विशेष पिछड़ी जनजाति का भी प्रश्न दिया जा चुका है, अन्य अनुसूचित जनजातियों इनके बारे में भी प्रश्न दिया जा चुका है। ये आज विवाह का भी प्रश्न आपको पहले भी दिया जा चुका था, आज पुनः दिया जा रहा है। कल हम आपको नृत्य, पर्व और त्यौहार यहाँ से प्रश्न देंगे। तो देखिए, इसका मतलब ये नहीं है कि हम जो प्रश्न पूछ रहे हैं वही प्रश्न आएगा, लेकिन विवाह में आपको क्या लिखना है इसके बारे में हम प्रत्येक मॉडल आंसर में बताते हैं। तो विवाह में जिस देखिए लेंगे आप प्रीलिम्स में जितने भी विवाह का हम क्लास में देखे हैं, क्या क्या पढ़े हैं उसको इस तरह से आप नोट्स तैयार कर लेंगे साठ शब्द में। जनजाति में देखिए तीसरा क्वेश्चन जो बताऊंगा अभी, जिस तरह से हम लोग मॉडल आंसर बताते हैं उस तरह से लिखने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि यहाँ से सौ या एक सौ पच्चीस शब्द के प्रश्न पूछे जाएंगे, तो उस तरह से आप पॉइंट देकर लिखिएगा। तो मैं उम्मीद करूंगा आप सभी लोग नोट्स बना लेंगे। इसी तरह हम कल से विशेष पिछड़ी जनजाति, अनुसूचित जनजाति इसका प्रश्न सॉल्व नहीं करेंगे, क्योंकि प्रश्न इसी तरह से आपसे पूछे जाएंगे जिस तरह से हम बता रहे हैं। भले दूसरे जनजाति के बारे में पूछे, तो जो मॉडल आंसर में हम आंसर प्रोवाइड कर रहे हैं उस तरह से आप लिखने का प्रयास कीजिएगा। तो देख लीजिए पैठुल विवाह क्या है। पैठुल विवाह यह हठ विवाह का स्वरूप है। बैगा जनजाति में पैठुल के नाम से प्रचलित है। इसमें युवती जिस युवक के साथ विवाह करना चाहती है उसके घर में प्रवेश कर जाती है। अंततः वर पक्ष की स्वीकृति के बाद इस विवाह को मान्यता दे दी जाती है।
अगरिया जनजाति व कोरवा जनजाति में इसे ढोकू विवाह भी कहा जाता है। तो देखिए, जब आप मेंस आंसर राइटिंग करेंगे तो पहले बता दीजिएगा कि कौन से जनजाति में प्रचलित है, उसके बाद बताइए कि वह होता क्या है। या तो आप पहले विवाह जो भी प्रश्न पूछे जाए उसके बारे में बता दीजिए कि वास्तव में वह विवाह होता क्या है, और अंत में बता दीजिए कि कौन से जनजाति में प्रचलित है। तो पैठुल विवाह एक बार और देख लीजिए, यह हट विवाह का स्वरूप है, बैगा जनजाति में पैठुल के नाम से प्रचलित है। इसमें युवती जिस युवक के साथ विवाह करना चाहती है उसके घर में प्रवेश कर जाती है। अंततः वर पक्ष की स्वीकृति के बाद इस विवाह को मान्यता दे दी जाती है। अगरिया जनजाति व कोरवा जनजाति में इसे ढोकू विवाह के नाम से भी जाना जाता है। ये आपका आज का पांचवा प्रश्न। अगला देख लीजिए मुड़िया जनजाति, जिसके बारे में अभी उल्लेख कर रहा था कि इसके पहले भी हम दो तीन जनजाति के बारे में इस तरह से मेंस आंसर राइटिंग कर चुके हैं, विवाह के बारे में भी देख चुके थे। कल आप तैयार रहेंगे नृत्य के बारे में, आपको कोई सा भी एक नृत्य प्रश्न में पूछा जाएगा, किसी एक पर्व के बारे में पूछा जाएगा और किसी एक त्यौहार, इनके बारे में पूछा जाएगा। फिर हम पुनः सिलेबस पे आएंगे, जहां जनजातियों में जो समस्याएं उत्पन्न होती है, पृथक्करण, इनके बारे में बात कर लेंगे, क्वेश्चन उसको सॉल्व कर लेंगे। तो आप कल तैयार रहेंगे। आपको टॉपिक वैसे शाम रात को भेज दिया जाएगा। प्रश्न छठवां है, मुड़िया जनजाति को बताइए। तो देख लीजिए उत्तर मुड़िया जनजाति। तो प्रतिदिन जब आपको प्रश्न पूछा गया है तो देखेंगे कि इस तरह से पहला टॉपिक था भौगोलिक संकेंद्रण, सामाजिक स्थिति, आर्थिक स्थिति, धार्मिक स्थिति और सांस्कृतिक विशेषताएं। तो आप भी इसी तरह से लिखने का प्रयास किया कीजिए। तो देख लीजिए मुड़िया जनजाति का भौगोलिक संकेंद्रण। तो छत्तीसगढ़ के दक्षिणी क्षेत्र की प्रमुख जनजाति है, यह गोंड जनजाति से संबंध है। ये कौन सा हुआ इसका भौगोलिक संकेंद्रण। अगला देख लीजिए सामाजिक स्थिति, विभिन्न गोत्र समूहों में विभाजित, जिनके पृथक पृथक टोटम में सामुदायिकत्व की भावना इनकी प्रमुख विशेषताएं मानी जाती है। तो टोटम क्या है, आप तैयार रहिएगा, कल आपको प्रश्न दिया जाएगा टोटम के बारे में बताइए। तो आप जितने उसके बारे में जानते हैं आप सर्च कर लीजिएगा, और वीडियो देखना चाहें तो वीडियो भी देख सकते हैं। एक बार और देख लीजिए भौगोलिक संकेंद्रण, छत्तीसगढ़ के दक्षिणी क्षेत्र की प्रमुख जनजाति है, यह गोंड जनजाति से संबंध है। कौन सी जनजाति? तो मुड़िया जनजाति। सामाजिक स्थिति, विभिन्न गोत्र समूह में विभाजित, जिनके पृथक पृथक टोटम में सामुदायिकत्व की भावना इनकी प्रमुख विशेषताएं मानी जाती है। तो ये हुआ भौगोलिक संकेंद्रण, सामाजिक स्थिति। अगला देख लीजिए आर्थिक स्थिति, इनमें स्थायी कृषि का प्रचलन, साथ ही वनोपज संग्रहण, आखेट, श्रम कार्य आदि में भी संलग्न होते हैं। कौन सा? ये उनकी आर्थिक स्थिति।
अगला देख लीजिए धार्मिक दशा क्या है, धार्मिक स्थिति क्या है। तो ठाकुर देव, महादेव की पूजा की जाती है तथा उनके पूर्वजों की भी पूजा की जाती है। तो ये उनकी आर्थिक दशा और धार्मिक दशा। अगला देख लीजिए सांस्कृतिक विशेषताएं के बारे में। क्या है सांस्कृतिक विशेषताएं? सांस्कृतिक रूप से समृद्ध जनजाति मानी जाती है। कौन सी जनजाति? तो मुड़िया जनजाति। इनमें सांस्कृतिक युवा गृह की प्रथा घोटुल प्रचलित है। वेरियर एल्विन ने मुड़िया एंड their ghotul नामक प्रसिद्ध किताब लिखी है। मुड़िया जनजाति में नवाखाई, जात्रा, मड़ई आदि का विशेष महत्व है। इनका एबालतोर नृत्य भी प्रचलित है। तो आप तैयार रहिएगा, आपको तीन प्रश्न यहाँ से मिल सकते हैं। पहला टोटम लिख लीजिए पहले कॉपी में, कल के लिए प्रश्न आप लिख लीजिए, वैसे भी आपको प्रोवाइड कर सकते हैं शाम को क्या क्या टॉपिक रहेगा। पहला लिख लीजिए टोटम, दूसरा लिख लीजिए एबालतोर नृत्य, हो गया। तीसरा लिख लीजिए, चलिए तीसरा क्वेश्चन आपको शाम को बताएंगे या आगे भी, मतलब रात को बताएंगे या आगे भी बता सकता हूँ। ये इनकी सांस्कृतिक विशेषताएं हुई किनकी, तो मुड़िया जनजाति की। इसी में आगे है द्रविड़ भाषा समूह की बोलियों का प्रयोग करते हैं। इनमें अंतिम संस्कार के रूप में दफनाने की परंपरा विद्यमान है। मृतकों को उसकी उपयोगी वस्तुओं के साथ दफन और प्रतीक के साथ स्तंभ भी लगाए जाते हैं। ये जनजाति काष्ठ शिल्पकला की जो शिल्पकला है उनमें भी दक्ष माने जाते हैं। तो ये हुआ मुड़िया जनजाति के बारे में। आज का अंतिम प्रश्न था जनजातीय युवा गृह को समझाइए। तो देखिए आपको केवल जनजातीय युवा गृह के बारे में पूछा गया था, तो कई लोगों ने धुमकुरिया, घोटुल इन सभी का उल्लेख किए हैं और इनके बारे में परिभाषा अन्य बातों का ज़्यादा उल्लेख कर दिए हैं। तो पहले प्रश्न को समझिए कि वास्तव में प्रश्न पूछ क्या रहा है। प्रश्न पूछा गया था कि जनजातीय युवा गृह को समझाइए, तो आपको केवल जनजातीय युवा गृह होता क्या है उसके बारे में बताना था। युवा गृह का नाम है जो घोटुल धुमकुरिया होता है वह किसी एक जनजाति के जो युवा गृह है उसका नाम है। तो देख लीजिए पहले युवा गृह क्या है। युवा गृह जनजातियों के लिए एक प्रमुख सामाजिक संस्था है जहां अविवाहित युवक युवतियों को सामाजिक और सांस्कृतिक परंपराओं की शिक्षा दी जाती है, जिसका संचालन किसी वरिष्ठ व्यक्तियों के द्वारा किया जाता है। ये रहा आपका युवा गृह का परिभाषा कि युवा गृह जनजातियों के लिए एक प्रमुख सामाजिक संस्था है जहां अविवाहित युवक युवतियों को सामाजिक और सांस्कृतिक परंपराओं की शिक्षा दी जाती है, जिसका संचालन किसी वरिष्ठ व्यक्ति के द्वारा किया जाता है।
अगला देख लीजिए कि युवा गृह का उद्देश्य क्या है। तो पहला उद्देश्य देख लीजिए, जनजाति युवक युवतियों को सामाजिक एवं पारंपरिक कर्तव्यों की शिक्षा देने का एक उपयोगी केंद्र है। कौन सा? तो जो युवा गृह है वह, कि जनजाति युवक युवतियों को सामाजिक एवं पारंपरिक कर्तव्यों की शिक्षा देने का एक उपयोगी केंद्र है। इसी में दूसरा है, युवक युवतियों के लिए मनपसंद जीवन साथी चुनने का एक महत्वपूर्ण स्थान है। ये आपका दूसरा उद्देश्य। तीसरा देख लीजिए, धर्म से संबंधित संस्कारों को सीखने का एक स्थान है। ये रहा तीन घोटुल के उद्देश्य। इसी में देख लीजिए जिनके बारे में आप लोग ज़्यादा उल्लेख किए हैं, घोटुल धुमकुरिया के बारे में, जिसके बारे में पहले बात कर रहा था। तो छत्तीसगढ़ के विभिन्न जनजातियों में युवा गृह, तो देख लीजिए छत्तीसगढ़ के विभिन्न जनजातियों में क्या क्या युवा गृह हैं उसके बारे में। मुरिया जनजाति के युवा गृह को घोटुल, पॉइंट लिख लीजिए, प्रीलिम्स के लिए भी इम्पोर्टेंट है। उरांव जनजाति के युवा गृह को धुमकुरिया, बिरहोर जनजाति के युवा गृह को घितियोना, भारिया जनजाति के युवा गृह को घसरवासा। आप इस तरह से लिखा कीजिए, न कि टेबल वेबल बना के, क्योंकि वो प्रीलिम्स के याद करने के दृष्टिकोण से उस तरह से सजावट की जाती है। तो मेंस आंसर राइटिंग में आप लाइन में लिखने का प्रयास करेंगे। ये आपका हुआ भारिया जनजाति के युवा गृह। अगला देख लीजिए, भुइयां जनजाति के युवा गृह को रंगभंग और परजा जनजाति के युवा गृह को, जो परजा जनजाति है उनके युवा गृह को धांगा बक्सर कहते हैं। तो ये रहा आज के टोटल सात प्रश्न के मॉडल आंसर। तो आप प्रतिदिन मॉडल आंसर से चेक किया कीजिए। मिलते हैं कल इसी समय एक नए प्रश्नों के साथ। तो सभी तैयार रहिएगा कल नौ बजे के लिए। आप मेंस आंसर राइटिंग का अपने कॉपी में भी नोट्स बना सकते हैं। याद रखेंगे प्रीलिम्स में आपके मेंस आंसर राइटिंग इंग्लिश जो सोच सुन लीजिए कि मेंस आंसर राइटिंग के लिए आपको पहला पेपर लैंग्वेज का है, उसमें से इंग्लिश की कक्षाएँ आज पुनः प्रारंभ हो गई है। तो चाहे आप प्रीलिम्स वाले रहें या मेंस वाले रहें, अगर आप प्रीलिम्स वाले हैं तो वनडे एग्जाम में आपके व्यापम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, और आप मेंस आंसर राइटिंग वाले आपके लिए तो इंग्लिश महत्वपूर्ण ही है। तो आप भी प्रॉपर रूप से पाँच बजे कल से लाइव क्लास शुरू हो गया है, मतलब आज से शुरू हो गया है, बैकअप क्लास भी दे जा चुकी है। तो आप साथ ही साथ इंग्लिश का भी नोट्स बनाते जाइए, क्योंकि उनको हम लैंग्वेज वाले में किसी भी दिन टेस्ट के रूप में ले सकते हैं, जो प्रश्न में मेंस प्रश्न में पूछे जाते हैं। तो सभी तैयार रहिएगा और साथ ही साथ बता दीजिएगा देखिए, जनजाति वाला जो पार्ट है आपको पूरा याद रखना पड़ेगा। जैसे कि आपको किसी अनुसूचित जनजाति के बारे में पूछा जा रहा है तो जितना आप प्रीलिम्स में पढ़ते हैं उन सभी टॉपिक को याद रखिए। केवल यहाँ हम सैंपल बता रहे हैं मॉडल आंसर का कि किस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप किस तरह से उसका आंसर लिखेंगे। विवाह में भी बहुत सारा है, तो इस तरह आपको किसी एक पे बताया जा रहा है कि आपको इस तरह से उल्लेख करना है। तो आप सभी तैयार रहिएगा आगे के प्रश्न के लिए। शुभ रात्रि।